हेलो दोस्तों, Shiksha villa के हमारे इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। हम यहाँ आपको ऑनलाइन क्लासेस, कंप्लीट कोर्स एवं कुछ महत्वपूर्ण एमसीक्यू क्वेश्चन भी सॉल्व कराएंगे जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। आज का हमारा टॉपिक है तंत्रिका तंत्र, जिसे इंग्लिश में Nervous System कहते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं कि तंत्रिका तंत्र क्या होता है। तो तंत्रिका कोशिकाओं से बना एक जाल होता है, अर्थात एक नेटवर्क होता है जो सोचने, समझने, याद रखने और इंस्ट्रक्शन या मैसेज को शरीर के अन्य भागों तक पहुंचाने का काम करते हैं। तो आइए देखते हैं कि हमारा तंत्रिका तंत्र बना किससे होता है। तो हमारा तंत्रिका बना होता है तंत्रिका कोशिका, मस्तिष्क एवं मेरुरज्जु से मिलकर बना होता है। तो इन तीनों के बारे में हमें इस लेक्चर में पढ़ना है और हम इनको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ेंगे। हम उन्हीं चीज़ों को कवर करेंगे जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट होंगे और जो एग्ज़ाम में पूछे गए हैं और जो पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे तंत्रिका कोशिका, न्यूरॉन। न्यूरॉन क्या होता है? तंत्रिका ऊतक की इकाई को ही न्यूरॉन या तंत्रिका कोशिका कहते हैं। इसमें हमें एग्जाम में पूछा जाएगा कि हमारे शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन होती है, तो तंत्रिका कोशिका होती है। तो हमें सिर्फ इतना ही पढ़ना है इसमें। अब हम पढ़ेंगे मस्तिष्क के बारे में। तो आइए इसका डायग्राम देख लेते हैं। हाँ, मनुष्य का मस्तिष्क अस्थियों के खोल क्रेनियम में बंद रहता है, जो इसे बाहरी आघातों से बचाता है। जो हमारे मस्तिष्क होता है उसके ऊपर में जो खोपड़ी होती है वो किससे बनी होती है, तो क्रेनियम से बनी होती है, जो हमें बाहरी डैमेजों से बचाता है। एवं हमारे मस्तिष्क का वजन 1400 ग्राम होता है। तो चलिए देखते हैं हमारे मस्तिष्क को कितने भागों में बांटा गया है। तो हमारे मस्तिष्क को तीन भागों में बांटा गया है। एक होता है अग्र मस्तिष्क, दूसरा होता है मध्य मस्तिष्क और तीसरा होता है पश्चिम मस्तिष्क। तो आइए देखते हैं अग्र मस्तिष्क में कौन कौन से भाग होते हैं। तो ये भाग को हम सेरिब्रम कहते हैं और ये रहे भाग जो हमें क्या बोलते हैं, थैलेमस बोलते हैं, और ये भाग हमारा हाइपोथैलेमस कहलाता है। तो ये तीनों हमारे अग्र मस्तिष्क का भाग होता है। ये हमारा कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना, यह हमारा मध्य मस्तिष्क का भाग होता है। एवं ये जो सेरिबेलम, सेरिबेलम देखिए यहाँ, यहाँ रहा सेरिबेलम, और ये पॉइंट है हमारा मेडुला ऑब्लांगेटा। तो ये दोनों हमारे पश्च मस्तिष्क का भाग होता है। और लास्ट में हम देखेंगे मेरुरज्जु को, ये रहा हमारा मेरुरज्जु। तो हम इन सभी के बारे में बारी बारी से पढ़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारे अग्र मस्तिष्क का भाग सेरिब्रम से। तो अग्र मस्तिष्क सेरिब्रम, जिसे हम हिंदी में प्रमस्तिष्क भी कहते हैं, यह हम मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग होता है, लगभग दो तिहाई भाग होता है। अर्थात आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि हमारे मस्तिष्क में सबसे बड़ा भाग किसका होता है, तो सेरिब्रम का होता है। और इस एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है, बुद्धि और चतुराई का केंद्र सेरिब्रम ही होता है। आपके एग्जाम में पूछा जाएगा कि बुद्धि और चतुराई का केंद्र हम आपके मस्तिष्क में कौन होता है, तो सेरिब्रम होता है। यह मस्तिष्क का सबसे विकसित भाग होता है, अतः बुद्धिमत्ता, स्मृति, इच्छा शक्ति, ज्ञानवाणी एवं चिंतन का केंद्र होता है। तो इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बुद्धि और चतुराई का केंद्र सेरिब्रम ही होता है। ठीक है, याद रखिएगा पॉइंट।
अब हम पढ़ने वाले थैलेमस। तो थैलेमस यह दर्द, ठंडा तथा गर्म को पहचानने का कार्य करता है। जो हमारे शरीर में जो भी दर्द होता है एवं जो भी ठंडा गर्म, इसकी पहचान कौन करता है हमारे मस्तिष्क में? तो थैलेमस। आइए इसकी स्थिति देख लेते हैं डायग्राम में। तो ये रहा थैलेमस। अब हम पढ़ने वाले हैं हाइपोथैलेमस। डायग्राम में देख लेते हैं कि हाइपोथैलेमस कहाँ है। तो ये रहा आपका हाइपोथैलेमस। यह अंतःस्रावी ग्रंथों से स्रावित होने वाले हार्मोन्स का नियंत्रण करता है एवं यह भूख, प्यास, ताप नियंत्रण, प्यार, घृणा आदि के केंद्र होते हैं। आपके एग्जाम में दोस्तों थैलेमस, हाइपोथैलेमस से सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा, हमको ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है। अब हम पढ़ने वाले हैं मध्य मस्तिष्क के बारे में। आपको पूछा जाएगा कि मध्य मस्तिष्क को कितने भागों में बांटा गया है। तो कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। एक है कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना और दूसरा है सेरेब्रल पेडिकल। तो आइए देखते हैं कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना क्या करते हैं। यह मस्तिष्क का वह भाग है जो देखने सुनने की शक्ति को नियंत्रित करता है। एवं सेरेब्रल पेडिकल क्या करता है, इसे क्रूरा सेरेब्री भी कहते हैं। एवं यह हमारे मस्तिष्क के अन्य भागों को मेरुरज्जु से जोड़ने का कार्य करती है। अब हम पढ़ने वाले हैं पश्च मस्तिष्क के बारे में। जिस तरह मध्य मस्तिष्क को दो भागों में बांटा गया तो उसी तरह पश्च मस्तिष्क को भी दो भागों में बांटा गया है। एक है सेरिबेलम, दूसरा है मेडुला ऑब्लांगेटा। तो सेरिबेलम यह मस्तिष्क के इस भाग का मुख्य कार्य होता है शरीर का संतुलन बनाए रखना। और सेरिबेलम का एक और क्या होता है, यह ऐच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करता है। तो आइए डायग्राम में देखते हैं सेरिबेलम कहाँ पर है। तो ये रहा सेरिबेलम, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं मेडुला ऑब्लांगेटा। तो मेडुला ऑब्लांगेटा कहाँ है डायग्राम में? तो ये रहा मेडुला ऑब्लांगेटा। तो यह मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग होता है एवं इसका मुख्य कार्य उपापचय, रक्तदाब, हृदय की धड़कनों तथा श्वसन का नियंत्रण करना होता है। तो आपके एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि हृदय का धड़कना, ब्लड प्रेशर एवं श्वसन का नियंत्रण कौन करता है हमारे मस्तिष्क में? तो कौन करता है? तो मेडुला ऑब्लांगेटा। दोस्तों ये सभी पॉइंट एग्जाम में पूछे गए हैं, आप याद रखिएगा। अब हम पढ़ने वाले हैं मेरुरज्जु, इसे हम इंग्लिश में स्पाइनल कॉर्ड कहते हैं। जो मेडुला ऑब्लांगेटा का पिछला भाग ही मेरुरज्जु बनाता है एवं मेरुरज्जु का मुख्य कार्य क्या होता है? यह प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण अर्थात प्रतिवर्ती क्रियाओं के केंद्र का कार्य करता है। अर्थात जो ऐसी क्रियाएं जैसे मान लीजिए कोई सुई पे हम, हम कि हमारा हाथ चला जाए या फिर कोई कांटा हमारे पाँव में गड़ जाए तो अचानक से हम अपना पाँव हटा लेते हैं या अपना हाथ हटा लेते हैं, तो ऐसी क्रियाओं को नियंत्रण कौन करता है? तो मेरुरज्जु करता है। एवं मस्तिष्क से आने जाने वाली उद्दीपनों का संवहन कौन करता है? तो मेरुरज्जु करता है। तो, तो इसी के साथ आज का हमारा थ्योरी सेक्शन समाप्त होता है। तो हमें थ्योरी में सिर्फ इतना ही पढ़ना था। हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स थे और मैंने उसे कवर किया है और इससे बाहर हाँ कोई भी क्वेश्चन नहीं आएगा। तो आइए देखते हैं कि आप कितने MCQ क्वेश्चन का सॉल्व कर पाते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मानव शरीर में हृदय की धड़कन को कौन नियंत्रित करता है? तो कौन नियंत्रित करता है? तो मेडुला ऑब्लांगेटा। मानव शरीर की संतुलन किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो सेरिबेलम के द्वारा।
तीसरा है, मानव मस्तिष्क में शरीर की अनैच्छिक क्रियाओं को कौन नियंत्रित करता है? तो मेडुला ऑब्लांगेटा। मेडुला ऑब्लांगेटा क्या करते हैं? अनैच्छिक क्रियाओं को नियंत्रित करते हैं। चौथा है, मानव शरीर की ऐच्छिक क्रियाओं को कौन नियंत्रित करता है? तो सेरिबेलम। पांचवा क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क के पश्च मस्तिष्क को कितने भागों में बांटा गया है? तो कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में। कौन कौन से भाग हैं? एक है सेरिबेलम, एक है मेडुला ऑब्लांगेटा। ठीक है। छठवां है, मानव मस्तिष्क के मध्य मस्तिष्क को कितने भागों में बांटा गया है? तो इसे भी दो भागों में बांटा गया है। चलिए सातवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन से मानव मस्तिष्क में ताप नियंत्रण का कार्य करता है? तो कौन करता है? हाइपोथैलेमस। आठवां क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क में ठंड एवं गर्मी का एहसास किसके द्वारा होता है? तो हमने पढ़ा था दर्द, ठंड एवं गर्मी का एहसास कौन कराता है? तो थैलेमस। नौवां क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क में भूख, प्यास व नींद का एहसास किसके द्वारा होता है? तो किसके द्वारा? हाइपोथैलेमस के द्वारा। दसवां क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क में बुद्धि और चतुराई का केंद्र किसे माना जाता है? तो सेरिब्रम। सेरिब्रम ही क्या करता है? हमारे बुद्धि और चतुराई का केंद्र होता है। और इसी के साथ आज का हमारा लेक्चर समाप्त होता है। अगर आप इसी तरह और भी एमसीक्यू क्वेश्चन की तैयारी करना चाहते हैं, इसी तरह आप और भी एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व करना चाहते हैं तो आप हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जहां हम डेली क्विज के माध्यम से बहुत सारे इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन प्रोवाइड करते हैं और मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। और यदि आप हमसे Instagram, Facebook से भी जुड़ना चाहते हैं तो मैंने भी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो आप हमसे वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी के साथ अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब कीजिएगा मेरे चैनल को, और बेल आइकन दबाना ना भूलिए। Thank you.